गुद्बॉर्णिंग स्टूडेंट्स आइम रीता सर्वा वेलकम यू इन न्यू लेक्चर ऑफ केमिस्टी गाइस आज हम नाइफ क्लास केमिस्टी के चैप्टर सेकिंड इस मैटर अराउंड अस फ्योर से एक टोपिक डिसकस करने वाले हैं मिक्शर का सेपरेशन कैसे उनके कंपोनेंट को सेपरेट कैसे करेंगे तो बिटा जो हेट्रोजीनियस मिक्शर है उनको तो हम फिजिकल मैथड से भी सेपरेट कर सकते हैं हेट्रोजीनियस मिक्शर का मतलव सोल्यूट और सोल्वेंट के पार्टिकल मतलव जिन से मिला करके आपने मिक्शर को बनाया है वह completely mix नहीं होते हैं उनके लिए आप जैसे फिल्टरेशन का यूज कर सकते हो जैसे हम टी बनाते हैं चाय बनाते तो टी लिउस अलग करते फिल्टर करके तीविंग आठा जो छानते हैं छलनी से सीविंग करके भी हम सेप्रेट कर सकते हैं बड़े हैं पार्टिकल तो हम ही जैसे आपने ऑलिन वाटर मिक्स करके देखा होगा मिखने नहीं होते हैं अश्ली को वाटरपे डालेंगी तो वो नहीं होते हैं उनको सब्सक्राइब करेंगे बच्चों इम्मेजिबल लिक्विड का मतलब लिक्विड मिक्स नहीं होते हैं तो उसके लिए हम सेपरेटिंग फणनल का यूज करेंगे एक्जामपल ले रहे होईली वाइडर को सेपरेट करेंगे जैसे मस्चर ओली वाइटर हो गया कैरोसीन ओली वाइटर होगया तो इसको इसका है करेंगे इस ताइप को यह दिवाइस दिख रहा है इसमें ऊपर यह एक कवर है खुल जाता है वह इसको अपर से ओपन करके इसमें हम जिस मिक्षर को हमने सेपरेट करना है उसको प्रोर करते हैं और थोड़ी देले के लिए अंडिस्टर्ड हम रख देते हैं आपको दो लेयर दिखाई देंगी इसमें नीचे वाटर की लेयर दीखेगी और उपर ओयल की लेयर क्योंकि जो डैंस्टी है वो वाटर से कम है आप इसको अंडिस्टर्ड रख देंगे थोड़ी देर के लिए रख देंगे इसको हम नहीं उसके बाद आपको दो लेयर दिखाई देगी यहां पर स्टोप लगा हुआ है यह उपन करके जब यह लेयर अंडिस्टर्ड हो जाएंगी तो आप इसको ओपन करेंगे वाटर मीचे रहेगा नीचे निकलता जाएगा सेपरेट कर लेंगे जब तक यहां पर ओयल को बंद क कर सकते हैं और बिटा यह जो टेखनीक है यह कहां कहां आती है जब आयरन का एक्स्रेक्शन करते हैं उसके ओर से और का मतलब ऐसे केमिकल कंपाउंड जिनमें नेच्यर में मैटल एक्जिस्ट करती है जैसे आयरन का और है हैमेटाइट एफ एफ एटू ओ तो जब इससे हम ठीक्शन करते हैं तो इंप्योटी निकालने लिए एफ एक कर रहे हैं इस टेक्नीक का यूजक किया जाता है बचू एंप्योटी है तो इंवीजिबल लिक्वीर को हमने सेपने सेपरेटिक कर दिया इस मैधर से इसकी टेकनीक है आपको स्क्रीन पे यहां पर दिखाई भी इसको आप अच्छे से समा सकते हैं कैसे प्रोसीजर हो रहा है प्याले हम क्या करते हैं इंविजिबल लिक्विड को सेपरेटिंग फिनल में डालते हैं उसके बाद अंडिस्टर्ब लगते हैं थोड़ी देर के लिए फिर हम स्टोप को ओपन करते हैं वाटर हम रिमूब कर ल सेपरेटिंग फनल की हैल्प से एक मिक्षिड जिसमें दो इमिजिबल लिक्विड जो मिक्स नहीं होते हो उनको सेपरेट करेंगे आपको स्क्रीन पे इसेपरेटिंग फनल दिखाई दे रहा है सैपरेटिंग फनल को fix किया गया क्लेंप स्टेंड की है तो और separating funnel का उपर का इसा जिसको mouth कहते हैं वो open है और नीचे एक wall लगा हुआ है जिसको stop को कहते हैं जिसको open करके liquid को निकाल सकते हैं इसमें हम mixture को प्योर करेंगे जिसमें दो immisible liquid है जो mix नहीं होते थोड़ी देर के लिए हम इसको ऐसे ही रखेंगे रख देंगे फिर इसके बाद आपको दो लेयर में दिखाई देंगे हैविक बिद नीचे लाइट लिकली ऊपर जैसे वाटर नीचे विध्ल फिर हम क्या करेंगे स्टोप को को हम open करेंगे और उसकी हैल्प से लिकुड की एक लेयर को हम सेपरेट कर लेंगे जिससे लिक्विड की लेयर सेपरेट हो जाएगी यह बिकर में हमने सेपरेट कर लिया एक लेयर को नौ ऐसे ही दूसरी लेयर बचगी लिक्विड की उसको भी हम सेपरेट कर लेंगे तो बच्चो इस तरीके से इंविजीबल लिक्विड को हम सेपरेट कर सकते हैं बच्चो क आपको समझ में आया होगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब से यह जरूर कर देना थेंक्यू है में नाइस